साथियों, आज पूरी दुनिया इंटरकनेक्टेड हैं, इंटरडिपेंडेंड हैं, और वैश्विक स्तर पर विबिन्द कारकमों और समीट्स की स्रंखला लगातार चलती रहती है। ऐसे कारकम कभी एक देश में तो कभी दिवसरे देश में होते हैं, ऐसे में भारत में देश की राजधानी दिल्ले में अंतर राश्ट्य हस्तर का एक कन्वेंशन सेंटर होना बहुत ही जरूरी था। यहां जो व्यवस्ता थी, जो हॉल्स थे, वो कई दसक पहले यहां बने थे। पिछली शताबदी की वो पुरानी व्यवस्ता, 21 सदी के भारत के साथ कदमताल नहीं कर पा रही थी। 21 सदी के भारत में हमें 21 सदी की आवशक्ताओं को पुरा करने वाला निर्मा करना ही होगा। इसलिए इभव्य निर्मा यह भारत मंडपम आज मेरे देश वास्यों के सामने हैं, आपके सामने हैं। भारत मंडपम देश विदेश के बड़े बड़े एक्जिबिटर्स को मदद करेगा। भारत मंडपम देश में कांफरेंस टूरिजम का बहुत बड़ा जरिया बनेगा। भारत मंडपम हमारे स्टार्टफ की शक्ति को सोकेश करने का माध्यम बनेगा। भारत मंडपम हमारे सिनेमा जगत हमारे आर्टिस के परफॉर्मस का साक्षी बनेगा। भारत मन्दपम हमारे हस्त वसिल्पियों कारीगरों बुनकरों के परिश्रम को प्रेटफॉर्म देने का एक महत्वपून माध्यम बनने वाला है और भारत मन्दपम आत मंदिर भर भारत और गोकल फर लोकल अभियान का प्रतिविम बनेगा यानि इकोनामे से एकोलोगीज तक ट्रेड से टेक्नोलोजी तक ऐसे हर आयोजन के लिए ये विशाल परिशम और ये विशाल परिशर ये भारत मन्दपम बहुत बड़ा मंच बनेगा